जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हम हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम जानेंगे कि बजरंग बाण कब कब करना चाहिए, कब हमें जो है बजरंग बाण का उपयोग करना चाहिए और ये पाठ कैसा प्रभाव करता है। अंत तक बने रहना। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की जो नोटिफिकेशन है आपके फोन में तुरंत पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। जय हनुमंत संत हितकारी, सुन लीजिए प्रभु अर्ज हमारी, जन के काज विलंब न कीजिए, आतुर दुही महासुख दीजिए। देखिए क्या होता है कि हे प्रभु हमारी विनती सुन लीजिए, हमारी जो प्रार्थना है उसे स्वीकार कीजिए। हे बाबा मैंने जो अर्ज लगाई है उस अर्ज पर तुरंत हस्ताक्षर कर दीजिए। bajrangbaan ka paath जो है विशेष कार्यों के लिए प्रयोग में लिया जाता है। क्यों? इस पाठ में प्रभु श्री राम की सौगंध जो है दी जाती है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति, दुष्ट व्यक्ति, पापी, दुराचारी, अगर कोई ऐसा व्यक्ति आपको परेशान करता है, तंग करता है, हर प्रकार की आपको समस्या खड़ी कर देता है, या कोई ऐसी आत्मा या कोई प्रेत आत्मा या भूत, बेताल, जिन, किसी भी प्रकार की कोई भी चीजें आपको परेशान करती है, तब बजरंग बाण का जो पाठ है उद्देश्य के लिए किया जाता है। उद्देश्य के लिए करने के लिए उसके लिए भी विधि होती है। माना जाता है कि बजरंग बाण का जो पाठ है वो पाठ उग्रता उत्पन्न करता है, हनुमान जी को उग्र रूप लाता है, रुद्र रूप में लाता है। तो bajrangbaan ka paath विशेष तौर पर हमें किस अवस्था में करना चाहिए? मुसीबत में, जब नाक से ऊपर पानी आ जाए, समस्या बड़ी गंभीरता में हो जाए, घर में परेशानियां ना हटे, घर में हर प्रकार की परेशानियां खड़ी हो जाए, रेगुलर इस पाठ को नहीं करना चाहिए।
बनी रहे,
मैंने एक, पहले एक वीडियो भी बनाई थी कि बजरंग बाण का दुष्परिणाम, क्योंकि अगर हम इस पाठ से रेगुलर पाठ करते हैं तो इस पाठ से उग्रता उत्पन्न होती है, आग, रुद्र रूप उत्पन्न होता है हनुमान जी का। और बार-बार जब प्रार्थना से और अर्ज से हमारा काम चल रहा हो, अगर हम प्रार्थना में ही बाबा हमारी सुनने लग जा रहे हैं तो हमें उन्हें शपथ देने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिन्हें पूर्ण भी करना जो है जरूरी है।
जरूरी हो जाता है,
जैसे कि हम तंत्र का ज्ञान नहीं जानते, कोई व्यक्ति अगर हमारे ऊपर बार-बार घात लगाता है, कोई व्यक्ति हमारे परिवार का, हमारे काम का, हमारे धंधे का बंधन कर देता है, बार-बार हमारा एक्सीडेंट करवाता है, हमारे को हर प्रकार का फिजिकल टॉर्चर करता है, मेंटली टॉर्चर करता है, तो ऐसी अवस्था में बाबा हम किसके पास जाएं?
परेशान कर
हमारा कौन है आपके सिवा? हे पवन पुत्र हनुमान, हम जानते हैं प्रभु आपके इस पाठ से अपरंपार कृपा प्राप्त होती है और दुष्टों का नाश होता है, उनका स्तंभन होता है, उनका दमन होता है। हे प्रभु, दास की वंदना है, जागिए और मेरे कार्य को पूर्ण कीजिए, जन के काज विलंब न कीजिए, आतुर दोही महासुख दीजिए। हे प्रभु, आपने हर कार्य जो है पल भर में कर दिया है, तो मेरे कार्य में इतनी इतना विलंब किस प्रकार का, इतनी देरी क्यों?
देर,
हे प्रभु कृपा कीजिए। तो बजरंग बाण के अंदर अगर आप बजरंग बाण पूरा नहीं पढ़ते हो और अगर आप चाहते हो कि बजरंग बाण का आपके ऊपर कोई दोष भी ना लगे, कोई किसी भी प्रकार का आपके ऊपर और दुष्परिणाम भी ना हो, तो आपको मैं आज एक बजरंग बाण का पूर्ण फल किस प्रकार से आपको प्राप्त हो सकता है वो भी मैं बता देता हूँ।
दुष्परिणाम ना मिले,
बजरंग बाण में एक मंत्र है, ओम चम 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 चपल चलता, ओम हनु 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 हनुमंता, ओम हाक हाक दित चंचल, ओम सम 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 प्राणे खलदल। समझ गए? तो इस प्रकार से उस मंत्र को आप पढ़ सकते हो। 108 बार माला कर, 108 बार उस मंत्र का जाप कीजिए और उसके बाद आप अग्नि के द्वारा भी कर सकते हो, जब अग्नि में आहुति दे रहे हो तब भी कर सकते हो। शत्रु का नाम लीजिए, कागज में भोज पत्थर पर नाम लिख दीजिए उसका, और बजरंग बाण का जाप करने करने के बाद जब 108 भी आहुति हो तो उसका दमन कर दीजिए अग्नि में। तो उसी प्रकार से शत्रु का स्तंभन हो जाएगा, शत्रु का दमन हो जाएगा। जो भी व्यक्ति आपका नुकसान करने की सोचता होगा आपके ऊपर, लेकिन एक बात याद रखना, गलती जिसकी होगी दंड उसी को मिलेगा।
बुरा करने का,
अगर गलती आपकी भी होगी तो आपको भी उतना ही दंड प्राप्त होगा। बजरंग बाण
क्योंकि हनुमान जी न्यायाधीश है,
न्यायाधीश है और कलयुग के प्रधान रूप के देवता है। अगर वो आपके ऊपर भी उतने ही कृपा करते हैं तो सामने वाले का भी अगर कोई कसूर नहीं है
न्याय करेंगे। कि अगर अगर सामने वाला भी हनुमान जी का ही भक्त निकला तो?
तो वो तो न्यायाधीश है, जिसका जिसके जिसका जैसे जिसका जिसने अपनी तरफ से कार्रवाई की है गलत प्रकार, अगर कोई तंत्र से तहत कर रहा है, अगर उसी का कसूर है तो याद रखना शत्रु बचेगा नहीं, शत्रु का दमन होगा, अपने आप होगा।
बस वही मैं कह रही हूँ, शत्रु का जरूर खात्मा।
बजरंग बाण का कार्य विशेष उद्देश्य के लिए संकल्प लेकर कीजिए 21 दिन का, 21 दिन का, 11 दिन का, 41 दिन का, उसके बाद 3 दिन छोड़ दीजिए।
तो कितने दिन तक ये पाठ करना चाहिए? ठीक है,
हमेशा बजरंग बाण कभी भी रेगुलर करते हो ना तो एक बार बीच में उसका त्याग जरूर करना चाहिए, छोड़ना चाहिए, रेगुलर नहीं करना चाहिए, क्योंकि उस पार्ट को खंड करना जरूरी है।
खंड कर।
क्योंकि अगर आप रेगुलर करोगे तो उसका जो तेज है वो उत्पन्न होने लग जाएगा आपके शरीर के ऊपर और उसका प्रभाव आपके शरीर पर होगा और फिर आप सोचोगे कि पता नहीं मेरे शरीर पर इतना तेज क्यों उत्पन्न हो, क्योंकि ऐसा होता है ना, बजरंग बाण को पढ़ के देखना आप कभी भी। बजरंग बाण, जय हनुमंत संत हितकारी, सुन लीजिए प्रभु अर्ज हमारी, जन के काज विलंब न कीजिए, आतुर दोही महासुख दीजिए। समझ गए? तो आप जो ये पाठ हमेशा उग्र अवस्था में ही पढ़ा जाता है। जब आपकी नाक पर पानी आ जाए, यहाँ पर आ जाए, उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए दुष्ट जब अपनी बाजी मार रहा हो और आपको बार बार नीचा गिरा रहा हो, बार बार नीचा गिरा रहा हो, और अब तो अति ही हो गई है, आपके पास और कोई रास्ता नहीं है, अब आपने मरने का जो है सोच लिया है, तो ऐसे कार्य सोचने से पहले इसका प्रयोग जरूर करना।
ज़ोर ज़ोर से।
आपको ऐसी अवस्था में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
नहीं पड़े।
वैसे आप हनुमान जी के इस उग्र रूप को, क्योंकि माना जाता है कि बजरंग बाण से पंचमुखी रूप की कृपा प्राप्त होती है, रुद्र रूप की कृपा प्राप्त होती है हनुमान जी के। हनुमान जी जब रुद्र रूप में आते हैं तो हमेशा देखना इस प्रकार से गदा जो उनके जो गदा होती है वो इस प्रकार से वो उठा कर रखते हैं हमेशा, और अपने कंधे पर, हाँ कंधे पर धारण कर लेते हैं।
गदा होती है। विकराल रूप।
और जब इस प्रकार से धारण कर लेना हनुमान जी, तो समझ लो अब शत्रु का बैंड बजने वाला है, तब शत्रु का दमन होने वाला है। जिस शत्रु ने आपको परेशान किया है, अब आपके वीर जाग चुके हैं आपकी रक्षा करने के लिए। अब आपको वो सुख प्रदान करेंगे और शत्रु का दमन कर देंगे और उसका स्तंभन कर देंगे, ताकि वो आपके प्रति सोच ही नहीं पाएगा, आपके प्रति गलत कार्य भी नहीं कर पाएगा।
दमन कर सोच भी।
बजरंग बाण के अंदर एक विशेष कार्य और कर लेना। जब भी आप बजरंग बाण का 21 या 41 दिन का संकल्प लेकर करते हो, उस दौरान आपको क्या करना चाहिए, आपको एक इलायची रोज जो है कपूर के साथ जलानी चाहिए और दो लौंग के साथ, शत्रु का नाम लेकर, तब भी शत्रु का मुख जो है आपकी तरफ से हट जाएगा, वो आपके प्रति गलत कार्य भी नहीं करेगा।
भोग।
लेकिन याद रखना, जब ये पाठ करते हो 11, 21, 41, उसके बाद इसका खंड जरूर करना है बीच।
सोच भी नहीं पाए।
तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा आपके ऊपर दोनों हाथों से कृपा रखे। और अगर मैं तो ये कहता हूं, अगर हे बाबा तेरी भक्ति की कृपा मिल जाए तो क्या शत्रु और क्या कोई दुष्ट हमारा बिगाड़ेगा। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज।